नमस्कार दोस्तो, वेदिक मैथमेटिक्स के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तो, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ स्क्वाइर निकालने के लिए भहुत ही सांदार ट्रिक और मुझे पूरा यकिन है कि स्क्वाइर निकालने की इससे फास्ट और इजी टेकनिक आपको नहीं मिल सकती तो चलिए सुरू करते हैं चलिए मान लीजिए हमें 45 का स्क्वाइर निकालना है देखिए आप लोग बहुत ही जल्दी इसका आंसर निकाल पाएंगे लेकिन पहले आप समझ लीजिए कि ये टेकनिक क्या है देखिए 45 में हमारे पास दो नंबर है 4 और 5 अब मैं क्या करूँगा मैं 4 का स्क्वाइर यानि की 16 और 5 का स्क्वाइर यानि की 25 यहां पर लिख दूँगा इसके बाद मैं 4 और 5 को आपस में मल्टिप्लाइ कर दूँगा तो आएगा 20 और 20 का मैं डबल कर दूँगा तो आएगा 40 याद रखिए हमें हमेशा नंबर का डबल करना है 40 को 1625 के नीचे लिखना है लेकिन एक नंबर छोड़ कर कुछ इस तरीके से और बस इसके बाद हम इनको एड़ कर देंगे तो मुझे मिलेगा 2025 और यही होता है 45 का स्क्वाइर तो आप लोग समझ ही पा रहे होंगे कि कितनी आसानी से हम किसी भी नंबर का स्क्वाइर निकाल सकते हैं चलिए मैं आपके सामने कुछ और एक्जामपल लेता हूँ माल लीजिए इस बार में 63 का स्क्वाइर निकालूँ तो मेरे पास दो नंबर है 6 और 3 6 का स्क्वाइर होता है 36 मैं 36 को यहाँ पर लिख देता हूँ 3 का स्क्वाइर होता है 9 लेकिन इस जगे 9 नहीं लिखूँगा मैं यहाँ पर 09 लिखूँगा क्योंकि यहाँ पर 2 डिजिक नंबर ही आना चाहिए अब इसके बाद मैं 6 और 3 को आपस में मल्टिप्लाई कर दूँगा तो आएगा 18 और 18 का डबल कर दूँगा तो आएगा 36 इस 36 को मैं 3609 के नीचे लिख दूँगा लेकिन एक नंबर छोड़ कर राइट इसके बाद हम इसको एड़ कर देंगे तो हमारा फाइनल आंसर बनेगा 3969 चलिए हम एक लास्ट एक्जामपल और देख लेते हैं मानली जीए हमें 94 का स्कॉयर निकालना है इस बार हम थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे 9 का स्कॉयर 81, 4 का स्कॉयर 16 इसके बाद 9 फोर्जा 36 36 का डबल किया तो आया 72 72 को हम इस नंबर के नीचे लिख देंगे एक नंबर को छोड़ कर हम इसको एड़ कर देंगे तो हमारा फाइनल आंसर आएगा 8836 तो मुझे नहीं लगता कि इस तक्निक को समझने के बाद आपको किसी भी नंबर का स्कॉयर लर्न करने की ज़बरत है आप बड़ी आसानी से किसी भी नंबर का स्कॉयर अपने मन में ही कैलकुलेट कर सकते हैं थैंक्यू फोर वाचिंग